Hello friends, welcome back to my channel artfactorypd. Friends, आज फिर से मैं एक बार आप सभी के लिए लेकर आई हूँ वाइट जॉर्जेट पर बहुत प्रिटी सा वर्क, नियॉन वर्क है ये, और किस तरह से इसको किया जाता है ये सब आज आप इस वीडियो में देखेंगे। देखिएगा पूरी वीडियो में, ध्यान से सीखिएगा और उसके बाद ही बताइएगा कि कैसी लगी। कुछ अलग है, कुछ यूनिक है, एक बेल का पैटर्न है और किस तरह से करते हैं। आज मैंने ड्रॉ करके वर्क किया है फ्रेंड्स, सो ट्रेस कहीं से नहीं किया है, सिर्फ पेंसिल से ड्रॉ किया है बहुत इजीली, वो भी मैं आपको दिखाऊंगी। इसके लीव्स कैसे बनाएंगे, इसकी आउटलाइन डबल आउटलाइनिंग है फ्रेंड्स, तो आपको ध्यान से देखना होगा और पूरी वीडियो को बारीकी से समझना होगा, तभी आप सीख पाएंगे। प्रॉपरली शेडिंग जॉर्जेट पर थोड़ा मुश्किल होती है, क्योंकि अगर आपकी कलर की कंसिस्टेंसी मैच नहीं करती फैब्रिक से तो वो ब्रिसल्स आपके फैब्रिक में अड़ते हैं और वो स्मूच नहीं हो पाता अच्छे से। किस तरह से स्मज करेंगे ये सब आज की वीडियो में आप सीखेंगे। तो जॉर्जेट पर वर्क करने के लिए ये हमारी सेकंड वीडियो है, सो ध्यान से देखिएगा और सीखिएगा, फिर मुझे बताइएगा क्या समझ में आया और क्या समझ में नहीं आया। पूरी वीडियो देखने के बाद ही वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिएगा। चैनल पर जो कमेंट सेक्शन है वो आप ही के लिए है, कमेंट किया कीजिए बहुत सारा, और लाइक करने में प्लीज़ बिल्कुल कंजूसी मत किया कीजिए, क्योंकि आप ही के लिए वीडियो बनती है। आप ही लोग लाइक नहीं करेंगे तो कैसे चलेगा। जल्दी से चैनल से जुड़िए, सब्सक्राइब के साथ साथ जो बेल आइकन है उसको प्रेस कर लीजिए और बने रहिए मेरे यानी प्रीति ढिंडोरिया के साथ Artfactorypd पर।
सो फ्रेंड्स, welcome तो हो चुका है, लेकिन एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आप सभी के अपने YouTube channel Artfactorypd पर। सो फ्रेंड्स, वाइट कलर का जॉर्जेट का फैब्रिक है और देखिए ये मैंने रफली पेंसिल से ड्रॉ किया हुआ है, नॉट ट्रेसिंग, नो आउटलाइनिंग, कुछ भी नहीं है, सिर्फ पेंसिल वर्क है। सो, कुछ वीडियोस ऐसी होती हैं, कुछ जो डिज़ाइंस ऐसे होते हैं जहाँ हमें प्रॉपरली शेप्स चाहिए होते हैं, वहाँ पर हमें थोड़ा सा जो ये वर्क है ये करना पड़ता है, एक स्टेप एक्स्ट्रा ही सही, लेकिन फ्रेंड्स अच्छे से काम तो होगा। सो, देखिए इस तरह से जो है ना मैं इसमें कुछ अलग-अलग शेड्स यूज़ कर रही हूँ। ग्रे कलर मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ और ब्लैक और वाइट को मिक्स करके ग्रे बनता है, ये तो सभी जानते हैं। और साथ ही इसमें वाइट की थोड़ी थोड़ी सी शेडिंग भी मैं दे रही हूँ और ये जो शेडिंग है ये हमें पूरी हमारी वीडियो में चलती रहेगी, वाइट की शेडिंग, और किसी में डाउन से देनी है, किसी में अप से देनी है। तो अब यहाँ टर्कोइज ब्लू कलर मैंने यूज़ किया है। टर्कोइज ब्लू कलर के साथ आपको नीचे की तरफ से शेडिंग देनी है अगर आप मेरे जैसा सेम बनाना चाहते हैं तो। अगर थोड़ा बहुत डिफरेंट चाहते हैं तो आप अपनी चॉइस से भी चेंज कर सकते हैं। सो, इस तरह से टर्कोइज ब्लू कलर को मैं डार्क ही यूज़ कर रही हूँ, लेकिन फ्रेंड्स कंसिस्टेंसी आपको मैंने लास्ट वीडियो में बताई थी, दिखाई थी।
आपको कलर को इतना पतला करना है कि वो टपके ना, लेकिन ब्रश स्मूथली रन हो जाए। आप पानी मिला के कर लीजिए, मीडियम मिला के कर लीजिए, वो आपकी चॉइस है। मैं ज़्यादातर पानी यूज़ करती हूँ, बहुत कम ये ऐसा होता है कि मैं मीडियम यूज़ करती हूँ, बट कई बार हमारे सिंथेटिक फैब्रिक्स होते हैं, जैसे ये जॉर्जेट है, शिफॉन है, सिल्क है, या फिर सेटिन है, या फिर आपका ऑर्गेन्जा है, वहाँ पर हमें कई बार ऐसी सिचुएशंस आ जाती हैं जहाँ मीडियम भी यूज़ करना पड़ता है। सो जब आप वर्क करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे, धीरे धीरे इन चीज़ों को आप खुद ही समझने लगेंगे जैसे मैं समझती हूँ। सो ये देखिए, इस तरह से आप वर्क करेंगे ना तो आपका लाइट डार्क अपने आप हो जाएगा। मैंने आधी जो पेटल है वहाँ पर मैंने वाइट कर दिया था और ऊपर की तरफ से फिर मैंने टर्कोइज ब्लू शुरू कर दिया, तो वो नीचे आते आते लाइट स्काई ब्लू कलर का हो जाता है और वाइटनेस भी दिखती है। इसी तरह से हमें जो प्रॉपरली पूरी kurti में लीव्स बनाने हैं। अभी रुकिए, एक कलर के लीफ और बाकी हैं। ये है हमारा neon green colour. Neon green colour को भी हमें वाइट कलर के साथ ही मिसमैच करना है और बहुत प्यारा सा कंट्रास्ट ये बना है फ्रेंड्स। पूरी kurti में बीच में स्प्रेडिंग भी है और ये देखिए इस तरह से इसमें अपवर्ड से मतलब ऊपर की तरफ से हम वाइट कलर को दे रहे हैं। मतलब कुछ ऐसे लीफ हैं जहाँ पर हमें नीचे की तरफ से शेडिंग दी है। ये भी आप काम करेंगे तभी आप समझ पाएंगे। सो इस तरह से आपका जो वर्क है ना ये कंप्लीट होता जाएगा और कुछ जो हमारी चीज़ें हैं वो मैं आपको अभी आगे बताती जाऊंगी। सो अब देखिए यहाँ नियॉन पिंक कलर मैं यूज़ कर रही हूँ फ्लावर्स के लिए और जहाँ हमारा नीचे पेटल की जो बिल्कुल डाउन फॉल है, जहाँ पर बिल्कुल शुरुआत है पेटल की, वहाँ पर मैं डार्क कर रही हूँ और ऊपर की तरफ से मैं वाइट कर रही हूँ। और फ्रेंड्स इसको अच्छे से मिक्स कीजिएगा। अब देखिए ये जो बड़ी पेटल है जहाँ मैं कर रही थी और ये इसमें हल्का सा वाइटनेस ज़्यादा आ गई, तो आप इसको डार्क कर सकते हैं फ्रेंड्स, क्योंकि आप जब तक ये गीला है आप इसके साथ छेड़छाड़ कर सकते हैं। लेकिन जब ये ड्राई हो जाता है तो जॉर्जेट के फैब्रिक पर फ्रेंड्स बिल्कुल भी छेड़ा-छाड़ी मत कीजिएगा, क्योंकि उससे आपकी शेडिंग ना बहुत अलग दिखती है, मतलब उसमें बहुत पैची लुक आ जाता है और ये जो चीज़ें हैं आपके क्रिएशन का लुक ही बिगाड़ देती है। अब जब तक आपका गीला है, मेरी तरह थोड़ा सा आपका फास्ट हाथ फास्ट हो चुका है, तो आप दो दो तीन तीन पेटल्स को भी एक साथ कर सकते हैं। अब देखिए वाइटनेस थोड़ी सी ज़्यादा चाहिए थी, तो अभी ये कलर बिल्कुल ड्राई नहीं हुआ है, मतलब सेमी ड्राई में पहुंच चुका था। सो वहाँ मैंने वापस से दो तीन स्ट्रोक्स वाइट के और डाल दिए हैं ताकि थोड़ी सी शाइन और बढ़ जाए, क्योंकि हमें ये नियॉन के साथ मैच करना है, इसीलिए मैंने वाइट की शाइन को थोड़ा सा बढ़ाया है। और ये आप पर डिपेंड करता है फ्रेंड्स, लेकिन ये याद रखिएगा कि आपको जब तक कलर गीला है आपको अच्छे से आपके उसका लुक क्रिएट करना है।
अगर कलर ड्राई हो गया तो आप उसके साथ नहीं कर पाएंगे अच्छे से मर्जिंग और वो चीज़ आपकी पैची लगेगी। और फिर मत कहिएगा कि मैम आपने ये चीज़ बताई नहीं थी। आप लोग स्किप करके वीडियो देखेंगे तो ऐसी गलतियां होंगी ही। सो अब देखिए ये पैटल है और ये है हमारे एक बड, और बड में भी बिल्कुल उसी तरह से हमें करना है। और यहाँ मैं जो हमारे टिपिकल बर्ड्स मैं बनाती थी अब तक की वीडियोस में, ये उससे थोड़ा सा सिंपल है। फ्लावर का जो डिज़ाइन है, पेटल्स का डिज़ाइन है, लीव्स का डिज़ाइन है, बहुत सिंपल है फ्रेंड्स, लेकिन ये सिंपल सिटी के साथ बहुत ज़्यादा क्यूट और बहुत एलिगेंट है। आप किसी भी तरह के जो फैब्रिक है उस पर इसको बना सकते हैं, बहुत अच्छा लगता है। कॉटन पर I think मुझे नहीं पता कि ये कैसा लगेगा, बट हाँ सिंथेटिक फैब्रिक, जॉर्जेट, शिफॉन वगैरह इन पर ये डिज़ाइन ना बहुत प्यारा लगेगा, आप बनाइएगा ज़रूर। और हाँ याद रखिए डबल आउटलाइन है इसमें, तो उसके लिए रुकिए, अभी वीडियो को छोड़ के मत जाइए, क्योंकि अगर कुछ रह गया तो डिज़ाइन में वो बात नहीं आएगी जो बात हमारी इस डिज़ाइन में है। तो देखिए इस तरह से हमें जो ये डिज़ाइन है इसको क्रिएट करना है, शेडिंग करनी है और इसको एक जो है ना प्रॉपर शेप देनी है। मैंने इसमें फाइव फ्लावर्स बनाए हैं इस, इस एरिया पर जो हमारा पैनल पार्ट होता है वहाँ पर, और बाकी का एक फ्लावर मैंने शोल्डर पर भी बनाया है फ्रेंड्स, नेकलाइन के बिल्कुल पास में, शोल्डर पर भी नहीं है वो, वो बिल्कुल नेकलाइन जहाँ एंड होती है वहाँ पर है। सो आप लोग वो भी देखिएगा, मैं लास्ट में आपको लुक उसका दिखाऊंगी। सो अब हमारा जो कलरिंग पार्ट है वो कंप्लीट हो चुका है। अब बारी है आउटलाइन की स्टेम्स बनाने की, और ये मैं यूज़ कर रही हूँ फ्रेंड्स टर्क्वाइज ब्लू कलर। यहाँ ना ब्लैक यूज़ कर रही हूँ ना ही मैं कोई और कलर यूज़ कर रही हूँ, यहाँ ये कलर है टर्क्वाइज ब्लू कलर, क्योंकि जो हमारा आज का कलर थीम है वो ब्लू, ग्रे और नियॉन के साथ है। और देखिए अब ये जो ग्रीन बने लीफ बनाए थे ना, इनमें मुझे ये जो तीन छोटे छोटे से क्यूट से आपको लीव्स दिख रहे हैं ना, ये बनाने हैं। और ये बहुत ईजी हैं, आपको तीन ट्रायंगल ही बनाने हैं बस, दो एजेस पर और एक सेंटर में। इसी तरह से कनेक्टिंग करते करते आप इसको, इस पैटर्न को ना कितना भी बड़ा कर सकते हैं। आप साड़ी पर बनाइए, बहुत प्यारा लगेगा, देखिएगा सब लोग आपकी साड़ी की बहुत तारीफ़ करने वाले हैं। दुपट्टे पर भी बना सकते हैं और आप ये गाउन पर, फ्रॉक्स पर, कली वाले सूटों पर, जो आपके अनारकली वाले सूट्स होते हैं ना, उन पर भी बहुत ही ज़्यादा प्रिटी लगेगा। और एक और बात बताती हूँ फ्रेंड्स, ये है मदर डॉटर कॉन्सेप्ट। ये तो मदर का सूट है, मदर की kurti है। और अब देखिए एक आउटलाइन तो हमारी थी जो हमारा टर्कोइज ब्लू कलर था, अब बारी है गोल्डन कलर की, तो थोड़ा सा चमकाना भी तो है। अब देखिए वही गोल्ड डस्ट है और गोल्ड डस्ट को मैंने मीडियम टू के साथ मिक्स करके लिया है और अब मैं इसको आउटलाइन करती हूँ। तो हमें जो ये आउटलाइन देनी है ना, इसका कुछ अलग तरीका है फ्रेंड्स, तो आप लोग ये देखिए ध्यान से, अभी मैं आपको क्लोज़ करके भी दिखाती हूँ।
सो ये देखिए इस तरह से जो है ना ये हमें पूरा फ्लावर जितनी भी पेटल्स है कहीं पर भी आपको छोड़नी नहीं है, पूरे फ्लावर की आपको ये आउटलाइन देनी है और जहाँ स्टेम्स आएगा वहाँ पर थोड़ा सा अलग तरीके से वर्क करना है। सो अब आप देखिए, और लास्ट में मैंने रिकॉर्ड करना भूल गई, जो हमारी बड़ी पेटल है सेंटर की दोनों पेटल्स के बीच में, वहाँ मैंने कुछ कुछ डॉट्स भी दिए हैं। तो देखिए इस तरह से करने के बाद अब ये जो स्टेम है ना इसके बिल्कुल साथ साथ आपको ब्रश चलानी है, लेकिन एक ही साइड पे आपको ये जो है ना आउटलाइन देनी है। और ये आउटलाइन देने के बाद ही आपका जो है ना इसका क्रिएट, क्रिएशन है जो आपकी वो खिल कर आएगी। अगर आप दोनों साइड से कर देंगे तो वो कहीं ना कहीं थोड़ा सा ना जो आपका टर्कोइज ब्लू कलर है वो छुप जाएगा और हमें वो कलर छुपाना नहीं है। इस तरह से हमें जो ये शेडिंग है वो कंप्लीट करनी है। अब आप देखिएगा इसका क्लोज लुक, और जो ये ग्रे कलर के टर्कोइज ब्लू कलर के जो लीफ है ना, यहाँ पर मैंने सेंटर में भी स्ट्रोक्स दिए हैं, सिंगल स्ट्रोक। ये वीडियो भी ज़रूर देखिएगा अगर आपको ये स्ट्रोक्स में कोई प्रॉब्लम है तो। अब ये देखिए ये सेंटर की स्प्रेडिंग है, छोटे छोटे ये है वो नेकलाइन का फ्लावर। सो, बहुत क्यूट जो है ना इस kurti का लुक आया है। मैं आपको अभी पूरी kurti की पिक भी इसमें वीडियो में मैंने ऐड की है, तो देखिएगा। ये है हमारी स्लीव्स, स्लीव्स में भी ऐसा ही वर्क है, सॉरी ये अभी kurti ही है, स्लीव भी आपको मैं दिखाऊंगी। सो, कैसी लगी आज की क्रिएशन आपको, कैसा लगा आज का वर्क आपको ज़रूर से ज़रूर बताइएगा। मुझे आप सभी के कमेंट्स का तहे दिल से इंतज़ार रहेगा। अब ये है हमारी जो स्लीव्स है ना, वहाँ पर वहाँ पर मैंने ये तीन जो ग्रे और टर्कोइज ब्लू कलर के लीफ हैं ये बनाए हैं और एक एक नियॉन ग्रीन कलर का लीफ बनाया है। मतलब यही बनाया है, पिंक कलर का टच मैंने स्लीव्स में नहीं दिया है क्योंकि पिंक कलर की इस पर पाइपिंग लगने वाली थी। सो, जब ये kurti वो लोग पहनेंगे या फिर जो मदर डॉटर कॉन्सेप्ट में बना रही हूँ वो मैं जब पूरा उसकी शूट करूँगी वीडियो तो मैं आपको ज़रूर वीडियो में शो करने वाली हूँ। तो अब ये है हमारी दोनों स्लीव्स और अब देखिएगा kurti का भी एक व्यू, ये है उस kurti का व्यू। अब आप बताइएगा मुझे कैसा लगा। वीडियो पसंद आई है लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिएगा। शेडिंग की वीडियो देख रही हैं तो लेफ्ट साइड में क्लिक कीजिए, जॉर्जेट की दूसरी kurti की तो।